नमस्कार दोस्तों, मैं hitesh गुप्ता स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल Marketing Fundas पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे Custom Audience क्या होता है और वो किस तरीके से आप क्रिएट कर सकते हो अपने फेसबुक इंस्टाग्राम एड्स के लिए। तो दोस्तों ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है और ये आपको Remarketing और बहुत सारी चीज़ों में हेल्प करता है। तो Custom Audience कैसे क्रिएट करें वो हम आपको प्रैक्टिकली बता रहे हैं इस वीडियो में, तो पूरा वीडियो देखिएगा और इसमें मैंने आपको कुछ टिप्स ट्रिक्स भी बताई हैं ताकि आप अपनी परफॉर्मेंस को इन्हेंस कर पाओ। तो दोस्तों प्लीज़ हमारे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, because इसके ऊपर Digital Marketing के ज़्यादातर प्लेटफॉर्म्स के वीडियोस आपको मिलेंगे, लेटेस्ट कंटेंट मिलेगा, क्वालिटी कंटेंट मिलेगा और कई सौ वीडियोस हैं और कई सौ वीडियोस और बहुत सारी बड़ी बड़ी सीरीज आपके लिए आ रही है टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट। तो दोस्तों हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और सीखते हैं।
तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको फेसबुक इंस्टाग्राम एड्स में किस तरीके से Custom Audience हम बना सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं और क्या होता है वो हम आपको बताएंगे। तो Custom Audience में दोस्तों हम जैसे अपने बिजनेस मैनेजर अकाउंट में आ जाते हैं, तो बिजनेस मैनेजर अकाउंट में हम कोई कैंपेन क्रिएट करते हैं, न्यू कैंपेन। तो हम न्यू कैंपेन जब भी क्रिएट करते हैं, कोई भी ऑब्जेक्टिव अभी हम चुन लेते हैं, जैसे अभी हम ट्रैफिक का ऑब्जेक्टिव चुन लेते हैं। तो जैसे हमने ट्रैफिक का ऑब्जेक्टिव चुना तो यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर जो भी आपको सेटिंग्स करनी है वो आप यहाँ पर सेटिंग्स कर सकते हो, जो बजट डालना है, स्ट्रेटजी, ये सब हम आपको एड कैंपेन में बताते हैं। इसमें हम नहीं बता रहे, इसमें सिर्फ हम आपको Custom Audience क्रिएट करना बता रहे हैं। तो कंटिन्यू करेंगे, आगे बढ़ेंगे। तो जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जो एड सेट्स होते हैं, मतलब एड की सेटिंग्स जहाँ पर हम जिस पेज पर करते हैं वहां पर इधर हम आ गए। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो जहाँ ऑडियंस का सेक्शन होता है वहां पर एक क्रिएट न्यू ऑडियंस जो यहाँ पर हम क्रिएट करते हैं, मैंने आपको हर ऐड में क्रिएट करना बताया कैसे करते हैं, और इसके ऊपर अलग से भी मैंने स्पेसिफिक डिटेल ट्यूटोरियल दिया है, लोकेशन टारगेटिंग, डिटेल टारगेटिंग, ताकि आप सही से ऑडियंस बना पाओ। तो अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ यो आपका ये जो है क्रिएट न्यू, ये जो नीचे आप ऑप्शन देख रहे हो क्रिएट न्यू पे जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दो ऑप्शन आते हैं, Custom Audience और लुकअलाइक। तो Custom Audience के बारे में हम बात करेंगे, reach people who have already interacted with your business, तो क्लिक करेंगे इधर। तो जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो हमारे पास देखिए कई सारे ऑप्शंस आते हैं। वेबसाइट पे जो हमारे कस्टमर्स आते हैं, या उसके लिए फेसबुक पिक्सल आपका इंटीग्रेट होना चाहिए, तो अगर नहीं है तो प्लीज़ वीडियो देख लीजिएगा फेसबुक पिक्सल कैसे इंटीग्रेट करते हैं वो हमने दे रखा है। कस्टमर्स लिस्ट हो गई, जो आपके कस्टमर्स की आप अलग से कोई लिस्ट सीएसवी फाइल में अपलोड करके डालते हो, ठीक है। और ऐप एक्टिविटी के थ्रू जो लोग आ रहे हैं, अगर आप की ऐप है आपने कनेक्ट कर रखी है, ऐड चलाते हो अब ऐप का। ऑफलाइन एक्टिविटी हमने आपको बता रखी है, ऑफलाइन इवेंट्स और ऑफलाइन एक्टिविटी कैसे करोगे। प्लस आपके फेसबुक पे वो वीडियो व्यूज़, जिन लोगों ने वीडियोस देखे या इंस्टाग्राम प्रोफाइल पे आए, लीड जिन्होंने जो लीड फॉर्म से जो लीड्स आई, इवेंट्स हुए, instant experience और फेसबुक पेज। तो यहाँ कहीं से भी जहाँ सर ऑडियंस आपके इंटरेक्ट हुआ है, जैसे अब हम वेबसाइट पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों अब यहाँ पर हम देखते हैं, यहाँ पर पीपल who met any या ऑल, यहाँ पर आप इसके बारे में पढ़ भी सकते हो। हम एनी, अभी हम इस मैट्रिक्स को लेंगे और किसी भी क्राइटेरिया को मैच करें। अब यहाँ पर वो पिक्सल आ रहा है जो पिक्सल जो वेबसाइट में हमने लगा रखा है, ठीक है। और यहाँ पर पूछ रहा है वो कि ऑल वेबसाइट विजिटर्स आपको टारगेट करने हैं, लोग वो विजिट स्पेसिफिक पेज पे अगर टारगेट करना है तो स्पेसिफिक पेज के लिए आपको वो यूआरएल यहाँ पर डालना पड़ेगा जिस पेज का आपको ट्रैक करना है, ठीक है। या फिर आपको पेज व्यूज, व्यू कंटेंट, इनमें से कोई कैटेगरी जो एड टू कार्ट तक आए, जो आपको करना है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। अभी हम ऑल वेबसाइट विजिटर्स की वेबसाइट पे जितने भी लोग आए हैं, कैसे भी किसी भी पेज पे आए हैं, कोई भी एक्शन करे, सबको हमें टारगेट करना है। और ये यहाँ पर ऑप्शन होता है जैसे कि आप कितने दिन, तो ये मैक्सिमम 180 दिन तक के, लास्ट 180 दिन से लेके अभी तक के आप लोगों को आ, टारगेट कर सकते हो, ठीक है। ये दोस्तों एक तरीके से आप समझ लो रीमार्केटिंग में और यूज होता है Custom Audience, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप 30 दिन, 60 दिन जो भी करना है, मान लीजिए मैंने यहाँ पर 60 कर लिया, तो लास्ट 60 दिन तक जो भी ऑडियंस वगैरह होगा वो हमारा यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने दोस्तों करा। अब यहाँ पर हमें इंक्लूड पीपल, अगर हमें यहाँ पर कुछ करना है वो हम यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। अगर हमें मान लीजिए कुछ एक्सक्लूड करना है, कुछ लोगों को हटाना है, वो हम यहाँ पर कर सकते हैं कि एक्सक्लूड का मतलब है कि किसी यूआरएल पे मान लो किसी स्पेसिफिक यूआरएल के लोगों को मेरे को टारगेट नहीं करना है, ठीक है, तो मैं स्पेसिफिक यूआरएल यहाँ पर डाल सकता हूँ, तो उनको हम एक्सक्लूड कर देंगे। तो इस तरीके से हम कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम अपना एक साठ दिन तक जो जो साठ दिन है, इन लास्ट पास्ट सिक्सटी डेज में जो ऑडियंस हमारी वेबसाइट पे आया है तो उसको हमें टारगेट करना है, तो वो हम ऑडियंस बना रहे हैं। और यहाँ पर हम उस ऑडियंस का एक नाम दे देंगे दोस्तों, जैसे मैं यहाँ पर दे देता हूँ आर डब्ल्यू सिक्सटी डेमो, तो मुझे याद रहेगा आर डब्ल्यू के लिए मैंने सिक्सटी डेज का एक डेमो मैंने इसलिए नाम दे दिया कि क्योंकि हम डेमो के लिए आपको दिखा रहे हैं, तो हमने ऑडियंस के एक नाम दे दिया आर डब्ल्यू सिक्सटी, और इसको मैं क्रिएट ऑडियंस पे क्लिक कर दूंगा। तो जैसे मैं यहाँ पर क्रिएट ऑडियंस पे क्लिक करूंगा दोस्तों, ठीक है, तो जैसे कि आप यहाँ पर अभी हमारा ऑडियंस क्रिएट होगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि your custom audience was created, it will take few minutes for us to finish matching. तो ये इस तरीके से अभी प्रोसेस को कर रहा है। यहाँ पर क्रिएट अ लुक अलाइक, अब हम अगला कैंपेन आपको लुक अलाइक का ही बताएंगे, लुक अलाइक ऑडियंस क्या होती है और ये काफी जगह यूज होती है, बहुत फायदेमंद होती है। तो अब Custom Audience हमने करा, अब यहाँ पर हमने डन कर दिया, ठीक है। अब दोस्तों जैसे कि यहाँ पर देखिए हमारे यहाँ पर Custom Audience आ भी गया है, ये आप देख सकते हो, ठीक है, जो हमने बनाया। तो इसको अगर हमें यूज करना है, ठीक है, इसको अगर हमें यूज करना है तो यहाँ पर नेक्स्ट सॉरी ये गलती से क्लिक हो गया। तो यहाँ पर ये देखिए हमारा वेबसाइट का ये Custom Audience हमने चूज कर लिया। अब आगे बढ़ते हैं। अब हमें यहाँ पर कुछ करने की जरूरत नहीं है, अपना ऑडियंस टारगेट करने की जरूरत नहीं, because हम एक Remarketing कैंपेन चला रहे हैं एक तरीके से कि जो लोग पिछले 60 दिनों में हमारी वेबसाइट पे आए, चाहे वो 1000 लोग थे, 10,000 लोग थे, डिपेंड हमने कितने ऐड चलाए और कितना ऑर्गेनिक ट्रैफिक हमारी वेबसाइट पे आता है, तो जितने भी लोग आए उन सबको हमारी वेबसाइट पे जो आए उनको टारगेट करेंगे हम। तो हमें ये ऑडियंस चूज करने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी। बस प्लेसमेंट अगर आप करना चाहो, आपको फेसबुक के ऊपर छोड़ना है कि किस तरीके से ऐड चलाना है तो ऑटोमेटिक प्लेसमेंट कर दो। मैनुअल प्लेसमेंट करना है कि आपको सिर्फ मोबाइल यूजर्स को या डेस्कटॉप यूजर्स को दिखाना है या फेसबुक पे ही सिर्फ दिखाना है या इंस्टाग्राम पर दिखाना है, वो आप चूज कर सकते हो। तो ये सारी सेटिंग्स करने के बाद, जैसे ये सारी सेटिंग्स, कौन सा एड डिलीवरी है, ये सब चीज़ें मैं आपको हर एड में बता चुका हूँ जब मैं आपको एड्स बनाने सिखाए हैं कि किस तरीके से आपको करना है। तो ये तो आपको आता ही होगा, मेरे दूसरे ऐड से सीख सकते हो। मेरा मकसद इस वीडियो के लिए था कि Custom Audience क्या है, कैसे क्रिएट कर सकते हैं और कैसे यूज कर सकते हैं उसको, और उससे हम कैसे बेनिफिट और कन्वर्जन्स लेकर आ सकते हैं। तो दोस्तों ये वो लोग हैं जो हमारे से इंटरेक्ट कर चुके हैं, हमारे यहाँ से कुछ परचेज कर चुके हैं या हमारे यहाँ पर आके हमारे प्रोडक्ट्स देख चुके हैं। उन 60 लास्ट दिनों में जो लोग आए उनको हम टारगेट कर रहे हैं और कोशिश करेंगे वहां से हम और कन्वर्जन लेकर आए। तो उसके लिए कन्वर्जन, ये जो Custom Audience होता है क्रिएट करा जाता है फेसबुक Instagram Ads के लिए। उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा Custom Audience के बारे में। Thank you.
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा कि Custom Audience क्या है और किस तरीके से आप उसको क्रिएट कर सकते हो। दोस्तों हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपके पास लेटेस्ट सीरीज जो हम लेकर आ रहे हैं उनके नोटिफिकेशंस आएं और आप 360 डिग्री कंप्लीट Digital Marketing सीख पाएं हमारे चैनल के थ्रू। आपके दोस्तों को भी बताइए ताकि उनके बिजनेस या उनके करियर में उससे उनको हेल्प हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे होंगे। अगर आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल पे कमेंट करके बताइए और हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन जरूर दबाइएगा। Thank you for watching Marketing Fundas.